हेलो फ्रेंड्स, आज इस Video में हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपने Gmail को रिमूव कर सकते हैं फेसबुक से। जी हाँ, अगर फेसबुक से अपने Gmail को रिमूव करना चाहते हैं, अपने ईमेल आईडी को रिमूव करना चाहते हैं, अगर हटाना चाहते हैं तो कैसे हटा सकते हैं, इस Video में यही जानने वाले हैं, तो Video में बने रहिएगा। जी हाँ, अगर आप अपना फेसबुक ओपन करते हैं, फेसबुक ओपन करने के बाद अगर फ्रेंड्स आप अपने प्रोफाइल पर क्लिक करते हैं, फिर सेटिंग्स में जाते हैं और सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पर जो आपका मेटा अकाउंट सेंटर है, अगर इस पर सी मोर पर क्लिक करके आप अपने पर्सनल डिटेल्स में क्लिक करते हैं और उसके बाद आप अपने ईमेल आईडी पे क्लिक करते हैं, कॉन्टैक्ट इन्फो पर क्लिक करते हैं और यहाँ से आप अपने ईमेल आईडी को मान लो यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं, तो मान लो इसमें ईमेल आईडी पे क्लिक किया और उसके बाद यहाँ पर डिलीट ईमेल पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर डिलीट पर क्लिक किया, तो यहाँ पे क्या होगा, ये पासवर्ड मांगेगा, उसके बाद ये फ्रेंड्स डिलीट नहीं होगा। जी हाँ, बहुत लोगों के बहुत सारे एरर्स आ जा रहे हैं कि उनका पेज, इनका जो ईमेल आईडी है वो डिलीट नहीं होता, पासवर्ड डालने के बाद भी कुछ ना कुछ एरर दिख जाता है। बट मैं आपके लिए ऐसा सोल्यूशन लेकर आया हूँ जो अभी तक आपको यूट्यूब पर देखने को नहीं मिला होगा और इससे क्या होगा कि आपका ईमेल जो है वो रिमूव हो जाएगा आपके फेसबुक से। तो आपको Video में बने रहिए है बने रहिएगा। पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Video आपको अच्छा लगता है तो Video को लाइक करना मत भूलिएगा। यहाँ पर आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे तो यहाँ पर सर्च करना है मेटा अकाउंट। इस तरह से देखिए मैंने फ्रेंड्स यहाँ पर सर्च किया हुआ है और आपको भी मेटा अकाउंट यहाँ पर सर्च कर लेना। उसके बाद इस तरह से क्लिक करेंगे, फिर आपको यहाँ पर मेटा अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप मेटा अकाउंट पर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर देख सकते हैं तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको फेसबुक और आपका इंस्टाग्राम और साथ में यहाँ पर ईमेल भी दिया गया है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर फेसबुक वाले से यहाँ से लॉगिन करना है। तो हम यहाँ पर फेसबुक पर क्लिक करेंगे, लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने पर जैसे आप क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर छोटा सा आपको दिखाई देगा create a new Meta account, और आपको क्या करना है, create a new Meta account पर क्लिक कर देना है। फिर देखेंगे आपका जो ईमेल आईडी दिख रहा था उस पर जो आपका अकाउंट दिख रहा था वो यहाँ पर यहाँ पर भी वही चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यस कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर यस कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका ईमेल आईडी दिखेगा और उसी आपको उसी ईमेल आईडी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो आपका गोला बना होगा, जो आपका यहाँ पर राउंड बना होगा, उस पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पर फ्रेंड्स क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने मिलेगा, जिसमें आपका ईमेल आईडी और आपका नाम दिखाई पड़ेगा और साथ में आपका डेट ऑफ बर्थ भी। तो आपको क्या करना फ्रेंड्स, ये जो आपका टिक है इसको आपको कर देना है टिक, यहाँ पर अनटिक होगा, टिक करके यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका अकाउंट जो है वो मेटा पर बन जाएगा। और उसके बाद क्या होगा फ्रेंड्स, मैं आपको इस Video में डिटेल में बता रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ तरह से देखने को मिलेगा और आपका अकाउंट सेंटर यहाँ पर बन जाएगा। जैसे अभी आप अपने फेसबुक पर अकाउंट सेंटर देखने को मिलता था, वैसे आपको यहाँ पर सेम देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपका अकाउंट और आपके कुछ यहाँ पर डिटेल्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर सी मोर पर क्लिक कर देना है। सी मोर पर क्लिक करेंगे, ये ये आपको फिर से एक नए पेज पर ले जाएगा, नए आपको विंडो पर ले जाएगा और वहाँ पर एक नया अकाउंट सेंटर आपका ओपन होगा कुछ इस तरह से। थोड़ा सा वेट करने के बाद तो जैसे आप यहाँ पर वेट करके आप देखते हैं तो आपका यहाँ पर अकाउंट सेंटर ओपन हो जाता है और यहाँ पर देखिए पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर आपको फिर से देखने को मिल गया। तो आपको फिर से आपको अपने पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करना है। पर्सनल डिटेल जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फो और साथ में यहाँ पर आपका ईमेल आईडी भी दिखाई पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, इस ईमेल आईडी पर टिक कर देना है, इसके अंदर क्लिक करना करना है आपको कॉन्टैक्ट इन्फो पर। और फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो अलग अलग ईमेल आईडी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। तो जिस भी ईमेल आईडी को आप यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को क्लिक करेंगे। और अगर आप इसमें चाहते हैं कोई और भी न्यू कॉन्टैक्ट, न्यू यहाँ पर फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी आप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है ऐड भी कर सकते हैं यहाँ पर। और आप यहाँ पर रिमूव करना चाह रहे हैं तो आपको ऐसी जिस भी ईमेल आपको डिलीट करना है ईमेल को, उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर बैक आता हूँ, मैं इस ईमेल को अगर डिलीट करना चाह रहा हूँ तो इस ईमेल को क्लिक करूँगा। फिर मैं यहाँ से अपने अकाउंट को सिलेक्ट करूँगा जिस अकाउंट का ईमेल हमें डिलीट करना है। तो मान लो इस इस ईमेल पे मेरा जो है बना हुआ है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा बृजभूषण वाले पर। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर delete on Facebook from Facebook से आपको क्लिक करना है। तो ये जो ईमेल आईडी है आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दिख रहा है और यहाँ पर ये डिलीट करने का भी ऑप्शन आ चुका है। तो आपको डिलीट फेसबुक पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपका फेसबुक का जो ईमेल आईडी है वो आपको पासवर्ड डालने के बाद यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने ईमेल आईडी को 100% डिलीट कर सकते हैं इस ट्रिक की मदद से। जब मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ तब आपका डिलीट देखने को मिल रहा है, हो सकता है इन फ्यूचर आपका काम ना करे, तो उससे पहले आपको जो है ये वीडियो देखकर आपको अपने ईमेल आईडी को यहाँ से रिमूव कर देना है। तो वीडियो में इतना फ्रेंड्स, वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को हमारे Brij Tech को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।